आज गणेश जी का आगमन होने वाला है और उसके लिए मैं एक सिंपल तरीके की मोदक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। उसके लिए मैंने कढ़ाई में पौन कप जितना घी गर्म करने के लिए रखा है। घी को अच्छे से गर्म करने के बाद एक कप जितनी सूजी मैंने इसमें डाली है। घी में सूजी को हम ब्राउन होने तक भूनने वाले हैं। उससे मोदक का कलर भी अच्छा आएगा और वो सॉफ्ट भी बनेंगे। आप देख सकते हैं मैंने सूजी को अच्छे से ब्राउन होने तक भून लिया है। अब मैंने एक कप दूध और डेढ़ कप जितना पानी मिक्स करके सूजी में डाल दिया है। अब इसे हम सूजी के साथ अच्छे से मिलाएंगे। इसको आपको ज़्यादा फास्ट चलाना होगा, नहीं तो इसमें गुठलियाँ रह जाएंगी। सूजी ने सारा दूध और पानी सोख लिया है। अब मैं इसको ढककर पाँच मिनट के लिए रखने वाली हूँ। पाँच मिनट बाद मैंने अब ढक्कन खोला है तो इसका पूरा पानी सूख गया है और इसका कच्चापन भी निकल गया है। हमें इसे थोड़ा सा ड्राई ही बनाना है, उसमें ज़्यादा पानी नहीं छोड़ना है। इसे थोड़ी देर तक हम चलाएंगे गैस पर और फिर मैंने इसमें डेढ़ कप जितना मिल्क पाउडर डाल दिया है। अब मिल्क पाउडर को हमें सूजी के साथ अच्छे से मिलाना है। मिल्क पाउडर की गुठलियाँ बनती हैं तो हमें थोड़ी देर तक उसको अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने अब यहाँ पर पौन कप जितना कंडेंस मिल्क डाला है। मैंने यहाँ पर शक्कर यूज़ नहीं की है। मिठास के लिए मैंने कंडेंस मिल्क डाला है, वो ज़्यादा मीठा होता है तो आप अपने हिसाब से उसको डालना। अब इसके साथ हम अच्छे से इसको मिला लेंगे। कंडेंस मिल्क और मिल्क पाउडर डालने के बाद ये पूरा मिश्रण कढ़ाई को चिपक सकता है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। इस मोदक को बनाने के लिए हमें सिर्फ तीन चार बेसिक चीज़ें चाहिए होंगी, जैसा कि घी, सूजी, कंडेंस मिल्क और मिल्क पाउडर। बाकी सब ऑप्शनल है। दूध की जगह पे आप पानी भी डाल सकते हो। अब मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स डाले हैं, कैश्यू और बादाम मैंने डाला है। आप अपने हिसाब से आपको जो पसंद है वो डाल सकते हो। ये सब डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स करके इसको ढककर पकाएंगे पाँच मिनट तक। इन सारी चीज़ों को अच्छे से कंबाइन करने के लिए मैंने इसको ढककर पकाया है। मुझे थोड़ा सा ड्राई लग रहा था तो मैंने यहाँ पर फिर से थोड़ा सा दूध डाला है। आप थोड़ा सा अंदाज़ा लेके इसमें डालो या फिर ज़रूरत नहीं है तो मत डालना। अब इस सारे मिश्रण को फिर से हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ये बिल्कुल रेडी है मोदक बनाने के लिए। अब मैं इसे किसी थाल या कटोरी में निकाल लेती हूँ। मोदक का मिक्सचर बहुत ही सॉफ्ट बना है और इसका रंग भी बहुत अच्छा लग रहा है। पहले मैं इसको थोड़ा सा कंबाइन कर लेती हूँ ताकि ये इधर उधर गिरेगा नहीं। हमें इसके लिए एक मोदक का साँचा चाहिए होगा। आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा ले सकते हो। मैंने अभी यहाँ पर छोटा लिया है। पहले थोड़ा सा डाल के हमें अंदर इसको अच्छे से सेट करना है और फिर हल्के से प्रेस करके इसको थोड़ा थोड़ा मिक्सचर और डालना है। ये जो मोदक है इसका टेस्ट अलग लगता है। थोड़ा सा कंडेंस मिल्क और हमने मिल्क पाउडर डाला है तो थोड़ा सा ये पेड़े जैसा लगता है। और जो हम रेगुलरली बनाते हैं सूजी के मोदक उससे थोड़ा सा अलग लगेगा ये। अब मैंने अच्छे से इसको फिल किया है। अब हम देखते हैं खोलकर इसको, ये बनते बहुत अच्छे हैं। अब हम इसे खोलकर देखते हैं। एक कप सूजी में चालीस पैंतालीस मोदक आराम से बन जाते हैं। ये एकदम परफेक्ट बना है। अब इसी तरह से हमें सारे बना लेने हैं।
हमारा परफेक्ट मोदक बिल्कुल तैयार है। आप सबको गणेश चतुर्थी की बहुत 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 शुभकामनाएँ। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।